नमस्कार, prime tv में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा और आज हम चर्चा करने वाले एक खास मुद्दे पर, स्कूल कॉलेज जहां जात पात, ऊंच नीच और धर्म सभी असमानता को दूर करके और एक साथ पढ़ने का जो भाव होता है वो देखने को मिलता है, कोई भेदभाव नहीं होता है और इसलिए सब एक जैसी यूनिफॉर्म पहनते हैं। एक जैसी यूनिफॉर्म इसलिए भी होती है ताकि कोई असमानता ना हो, कोई भेदभाव ना किया जाए और सभी को एक समान शिक्षा दी जाए। लेकिन अब हिजाब विवाद असमानता पैदा करता नजर आ रहा है। ज्ञान के मंदिर में जहां सब समान होता है, वहां एक यूनिफॉर्म में होते हैं सब, वहां हिजाब पहनने की अनुमति की मांग उठ रही है। अब इजाजत दे दी जाए तो क्या होगा, जरा सोचिए। वर्ग विशेष की छात्राएं अलग नजर आएंगी, एक क्लास में असमानता नजर आएगी। ऐसी परिस्थिति उत्पन्न ना हो जिसके लिए एक जनवरी दो हज़ार बाईस में कर्नाटक के सरकारी प्री यूनिवर्सिटी कॉलेज से इस मामले की शुरुआत हुई, जहां छह मुस्लिम महिलाओं को हिजाब पहनकर क्लास में आने से रोका गया, जिसके बाद रेशम फारूक नाम की छात्रा ने हाईकोर्ट में याचिका दायर की और हिजाब पहनने की अनुमति ना देना संविधान चौदह और पच्चीस के तहत उनके मौलिक अधिकारों का हनन बताया। और जिसके बाद अब ये विवाद बढ़ता ही जा रहा है। इस विवाद की गूंज अब विदेशों तक पहुंच गई है और अब इसको लेकर कई विवाद देखने को मिल रहे हैं और आरोप प्रत्यारोप भी देखने को मिल रहा है और ऐसे ऐसे बयान सामने आ रहे हैं तो जिसको गलत भी बताया जा रहा है, सही भी बताया जा रहा है। कुछ लोग समर्थन में हिजाब के तो कुछ लोग इसके विरोध में भी खड़े हो गए हैं। धर्म से जोड़ा जा रहा है और अब इसमें राजनीति भी देखने को मिल रही है। और इसी पर चर्चा के लिए हमारे साथ तीन मेहमान मौजूद हैं। आदिल फराज जी मौजूद हैं हमारे साथ, मुस्लिम स्कॉलर हैं, सीमा राणा जी मौजूद हैं, सोशल एक्टिविस्ट हैं और साथ ही अनीता अग्रवाल जी बी जे पी से जुड़ चुकी हैं। तीनों मेहमानों से हम चर्चा करेंगे कि ये कितना अहम है, हर धर्म के लिए उनका पहनावा अहम होता है। बहुत ही स्वागत है आप सभी का हमारी इस खास चर्चा में। अनीता अग्रवाल जी, सबसे पहले मैं आपसे जुड़ना चाहूंगी, जहां कहा जाता है कि यूनिफॉर्म को इक्वालिटी बताया जाता है, uniform is the symbol of equality. तो अब जब छात्राएं हिजाब पहनकर क्लास में जाएंगी, क्लास अटेंड करेंगी तो भिन्नता नजर आएगी, किस तरह देखती हैं आप?
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि आप हिजाब पहनिए, कहीं बाज़ार जाना पहनिए, कहीं किसी के घर जाना पहनिए, आप अपने घर में पहनिए, लेकिन स्कूल और कॉलेज में तो एक यूनिफॉर्म सबको मालूम है कि यूनिफॉर्म होती है। यूनिफॉर्म अगर आज ये हिजाब पहन के जाएँ, दूसरा आदमी भगवा पहन के जाए, ये सब चीज़ें अच्छी नहीं लगती हैं। हर कॉलेज हर स्कूल की अपनी यूनिफॉर्म होती है अपना, और वहाँ पे सब हम लोग एक स्कूल में पढ़ते हैं, एक स्कूल में सब रहते हैं, तो एक जैसी यूनिफॉर्म हो तो सबको अच्छा लगता है। ये सब चीज़ें तो आप बट नेचुरल है, कोई भी हो इस चीज़ को गलत कहेगा, चाहे हम हो चाहे कोई हो। देखिए, हम लोग इस चीज़ को मानते हैं कि आज जो कम से कम वहाँ पे दो तीन दिन के लिए स्कूल कॉलेज बंद किए गए हैं, और सबसे सुप्रीम कोर्ट ने इसमें कहा है कि संविधान से ऊपर कुछ नहीं है। तो संविधान को लेकर संविधान में ये तो नहीं कहा गया कि गुरुकुल में आप अपनी यूनिफॉर्म मत पहनिए, खाली आप अपने हिजाब पहनिए सबसे। और आज कोई भी हो, आप हिजाब पहनिए, उसकी कोई रोक नहीं है, आप कहीं भी पहनिए, सब रो, कोई रोक नहीं, कहीं रोक नहीं है, क्योंकि आपका अपनी वेशभूषा है, इसको आप अपना सार्वजनिक कहीं जाना है, किसी शादी में, पार्टी में, कहीं बाजार में कहीं जाना है, आप पहनिए, खूब पहनिए, कोई दिक्कत नहीं है।
जी
लेकिन स्कूल कॉलेज में तो कम से कम वैसे ही आना पड़ेगा जैसे सब बच्चे आते हैं, ताकि उनको एक समानता दिखे कि हाँ बच्चे सब एक जैसे हैं।
जी बिल्कुल। तो क्लास जी जी आदिल जी, मैं आपसे जुड़ना चाहूंगी और सवाल पूछना चाहूंगी कि जिस तरह से विवाद बढ़ता जा रहा है, आखिर धर्म को क्यों जोड़ा जा रहा है? एक पढ़ाई, एक पाठशाला जिसे मंदिर कहा जाता है, तो वहां पे एक अलग वस्त्र चुना गया है ताकि सब एक जैसे दिखे। रोक तो लगाई नहीं जा रही हिजाब पे, सिर्फ क्लास अटेंड करते वक्त कहा जा रहा है कि सब यूनिफॉर्म में रहे, तो आखिर विवाद किस बात का है?
देखिए मैडम, विवाद सिर्फ इस बात पे है जिस अगर हिजाब को जैसे अभी हमारे
तो उनकी बात से आप खिलाफ रख सकते हैं, अपना अपना मसला है।
गलत है, तो इसके लिए हमारा अगर कानून को आप कहते हैं कि हमारा संविधान जो है वो सबसे ऊपर है, तो सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट में जहां जहां भी बात हो रही है और याचिका गई हुई है तो वो कहें स्कूल कॉलेज बात करें, लेकिन जो छात्र गुंडों की शक्ल में सामने आ रहे हैं और उनको रोकने के नारे लगा रहे हैं, वो नारेबाजी रही है, जो अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन हैं वो क्यों उकसा रही हैं उन छात्रों के आप इनको हिजाब कीजिए, इस तरह कीजिए।
जी।
अगर आप ये कहें हिजाब मसलन आपका राइट है कि आप पार्टीज में पहनिए, आप मार्केट में जाके पहनिए, आप स्कूल और कॉलेज में यूनिफॉर्म में आइए, हिजाब में मत आइए, तो ये क्या तलबा डिस्कस करेंगे, यानी स्टूडेंट वहां पे इस बात को देखेंगे, या वहां पे जो छात्र हैं या जो ऑर्गेनाइजेशन बाहर बैठी हुई है जो सिर्फ नफरत फैलाने का काम करती है वो डिसाइड करेंगे इस चीज को?
जी। जी
डिसाइड कौन करेगा पहले तो ये तय कर लीजिए कि डिसाइड स्कूल और कॉलेज करेगा, संविधान करेगा, हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट करेगा, या ये ऑर्गेनाइजेशंस करेंगी, या ये छात्र करेंगे जो भगवा पहन के कैंपस में घूम रहे हैं।
जी।
अगर छात्रों अगर हिजाब पहन के आप कैंपस में जा सकते हैं, आपकी यूनिफॉर्म का हिस्सा नहीं है, तो ये जो भगवा पहन के आ रहे हैं वहां कैंपस में, जो तिलक लगा के आते हैं, जो इस तरह के वहां पे जो एक गेटअप नजर आ रहा है, क्या ये यूनिफॉर्म का हिस्सा है?
जी।
मैं भी यूनिवर्सिटी में पढ़ा हूं, मैंने भी देखा है कि हमारे जो दूसरे धर्म के लोग होते थे
जी
आदिल जी,
वो जो उनकी आइडेंटिटी है उसके जरिए आते हैं।
आदिल जी मैं एक बात कहना चाहती हूँ, ये तो वहाँ जब विरोध हुआ है तब ये सब बातें सामने आई हैं।
मैं एक बात कहना चाहती हूँ,
स्कूल कॉलेज में कोई इस तरह से भगवा पहन के नहीं जा रहा है। ये वहाँ पे जो विवाद हुआ है वो दोनों पक्षों से हुआ है, खाली एक पक्ष का विवाद नहीं है। लेकिन सबसे बड़ी बात है ये पक्ष आया ही क्यों, ये आना ही नहीं चाहिए। स्कूल कॉलेज में ऐसा
टर्न पे बोलिए तो ज़्यादा सही रहेगा मुझे।
स्कूल कॉलेज में ऐसा कोई पक्ष नहीं आना चाहिए जहाँ पे
कोई पक्ष नहीं आना चाहिए कि जहाँ पे लगे कि हाँ ये मुस्लिम है ये हिंदू है।
बिल्कुल
वहाँ तो हम लोग एक होकर हैं, हम लोग ऐसे भी पूरे देश में एक होकर रहना चाहते हैं। हमें क्यों नहीं समझ में आता, इस बात को क्यों नहीं समझना चाहते कि हम जब एक हैं तो एक ही
देखिए, हम लोग ने तो आपकी बात सुनी ना, तो आप उनकी भी तो
हम लोगों ने आपकी बात सुनी है, आप उनकी बात सुनिए, आप बीच में क्यों बोल रही हैं?
तरह एक एकल होकर रहे, उसमें कम से कम हम इस पे तो ना आए कि आप मतलब दोनों पक्षों को मजबूरी में ये सब करना पड़ रहा है, ये सब चीजें अच्छी नहीं है।
है कि हैं और रहना चाहिए, लेकिन किसी की आइडेंटिटी को खत्म करके आप नहीं रह सकती हैं।
आप मेरी
जी,
ये
बात सुनिए,
आइडेंटिटी को किसी की आइडेंटिटी को खत्म नहीं करा जा रहा है।
आइडेंटिटी पे हमला करने की कोशिश होती है।
आइडेंटिटी कोई खत्म नहीं कर रहा है कि आपको इसमें
वरना मुसलमान औरतें हैं, मेरे ख्याल से
सीमा जी, जी
पहनना ही नहीं है।
हिजाब जो है, हिजाब शायद अस्सी फीसद अस्सी फीसद भी नहीं पहनती हैं।
सुनिए, आइडेंटिटी कोई खत्म नहीं कर रहा है कि आपको हिंदुस्तान में हिजाब नहीं पहनना है, कोई ऐसी आइडेंटिटी नहीं खत्म कर रहा।
हिजाब जो है जरूरी नहीं कि सब पहने, किसी पे जबरदस्ती नहीं है, लेकिन जो पहन रहा है उसका राइट है ये।
आइडेंटिटी आपकी है वो बनी रहे, लेकिन जहाँ पे एक वेशभूषा है, जहाँ पे एक साथी वेशभूषा है, तो कम से कम उसको सब लोग माने ना, उसमें गलत काम क्यों कर रहे हैं? हमें नहीं समझ में आती है कि जहाँ एक समान वेशभूषा है, यूनिफॉर्म है, उस यूनिफॉर्म का तो पहनना चाहिए कि उस यूनिफॉर्म का विरोध करके आप अपने हिसाब में रहिए।
मैडम यूनिफॉर्म को कौन मना कर रहा है, लेकिन आप किसी की आइडेंटिटी पे हमला करेंगे तो कौन उसको कौन उसको मानेगा?
देखिए आप इसमें तो आइए ना, ये तो जब दोनों पक्षों का मामला बढ़ गया तो ऐसी ऐसी चीजें सामने आ रही है ना।
रही एजुकेशन में समानता की बात, तो एजुकेशन में भी समानता कहाँ है? जिस तरह का सिलेबस आ रहा है और उसका भगवाकरण हो रहा है, हिस्ट्री में जिस तरह चेंजेस हो रहे हैं, उसको उसको देखिए आप।
देखिए आप मेरी बात को समझने की कोशिश नहीं कर रहे, बात को घुमा रहे हैं। आप बात को या तो समझिए,
आप ऐसा निसाब
मैं यहाँ पे आप दोनों को रोकना
बात को घुमाइए नहीं।
आ रहा है जो एक फैक्ट्री से निकल के आ रहा है, उस बुनियाद पे आप कैसे चाहेंगे?
चाहूंगी। सीमा जी, जिस तरह से ये विवाद बढ़ता जा रहा है और असमानता की बात हो रही है और इसमें दोनों, आदिल जी मैं आपको रोकना चाहूंगी।
ये उस सिलेबस का असर है कि जो आपको नजर आ रहा है कि बच्चों के हाथ में और छात्रों के हाथ में लाठी डंडे हैं।
आदिल जी रुकिए।
हाँ जी,
सीमा जी, जिस तरह से विवाद बढ़ता जा रहा है, जहां हम लोग समानता की बात करते हैं, एकता की बात करते हैं, अब ये विवाद बढ़ रहा है जहां एक तरफ हिजाब और एक तरफ भगवा आ रहा है, तो ये जो विवाद शुरू हुआ है, क्या आपको लगता है कि ये सही है?
हाँ जी।
क्योंकि जब क्लास अटेंड करेंगी छात्राएं तो क्या उनके मन में नहीं आएगा कि वो अलग दिख रही हैं? तो क्या ये जो असमानता का वातावरण बन रहा है ये कितना सही है?
देखिए, असमानता का कारण जो वातावरण है वो बिल्कुल सही नहीं है, लेकिन हिजाब को रोकना, प्रतिबंधित करना भी गैर संवैधानिक है और हिजाब को कंपलसरी करना भी गैर संवैधानिक है।
क्या स्कूल में गैर संवैधानिक, अगर स्कूल में अगर
ये किसी भी लड़की का, किसी भी छात्रा का अधिकार है कि वो क्या पहने और क्या
जी, क्या स्कूल में
वाह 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 वाह,
करे। और जो
पहन के आने के लिए मना किया
क्या बात है,
यूनिफॉर्म की बात हो रही है,
जा रहा है या क्लास
क्या
सुनिए, जो
अटेंड
बात है,
यूनिफॉर्म की बात हो रही है वो
करने के लिए?
वाह वाह।
यूनिफॉर्म आर्थिक असमानता को दूर करने के लिए किया गया था और अपनी रिलीजियस, अगर अगर ऐसी बात है तो संसद में उमा भारती और हम लोगों के चीफ मिनिस्टर उत्तर प्रदेश के क्यों भगवा धारण करके संसद में बैठते हैं या अपने विधानसभा में बैठते हैं?
अरे आप एक सोशल एक्टिविटी होकर आप ये कह रही है कि स्कूल कॉलेज में भी, सीमा जी आप कैसी सोशल वर्कर है ये बताइए, आप स्कूल कॉलेज में यूनिफॉर्म का विरोध कर रही हैं?
जी
वो भी तो अपने धर्म को के असर्शन करते हैं और अपने उनके मठ की ये ड्रेस है तो वो अपने मठ में पहने, लेकिन चीफ मिनिस्टर अपना भगवा पहन सकता है।
जी
अगर उमा भारती भगवा पहन सकती है संसद में तो वो बच्चे हैं, और अगर वो
जी
अरे स्कूल में अच्छा संसद में क्या यूनिफॉर्म है क्या?
हिजाब उनका, उनको संवैधानिक अधिकार मिला है तो इसी तरीके का आप ये भी कह सकती हैं कि अगर लड़कों का यूनिफॉर्म है तो जो अगर कोई पगड़ी लगाता है
अरे संसद में आप यूनिफॉर्म है क्या? संसद में आप कोई महिला बुर्का पहन के जाए कोई रोकेगा नहीं।
जी
अरे संसद में अगर कोई महिला बुर्का पहन के जाए या हिजाब पहन के जाए कोई नहीं रोकेगा।
तो वो पगड़ी भी गैर संवैधानिक हुई। हाँ, तो और इसमें कोई गैर बराबरी नहीं है।
स्कूल में तो यूनिफॉर्म है।
गैर बराबरी तो ये है कि आप उसको धर्म के नाम पे
आप कैसी बातें कर रही है, आप कैसी सामाजिक सामाजिक कार्यकर्ता है भैया, जो आप यही नहीं समझना चाह
सीमा जी,
देखिए, हमने आपकी पूरी बात सुनी।
रही है कि स्कूल और संसद
देखिए, आप जो
अनीता जी,
को एक में डाल रही हैं
यहाँ पर
अनीता जी एक एक करके
आप।
बैठे हैं, जो भी
बोलिए, एक एक करके बोलिए।
आप स्कूल और संसद को एक में डाले जा रही हैं, एक झेले में कल से कहीं बाजार में और स्कूल में
कोऑर्डिनेट कर रहे हैं, आप ये देखिए कि हम लोग ने पूरी बात उनकी सुनी तो वो बीच में क्यों बोल रही है?
अनीता
एक
अगर आपको मेरी बात
जी, अनीता जी
जैसी देखती रखेंगे।
सुननी है तो सुनिए, नहीं तो रहने दीजिए, मैं बंद कर देती हूँ।
एक एक करके बोलिए ताकि सभी का जवाब मिल सके। जी सीमा जी बात कंप्लीट करिए।
हाँ, अब वो क्यों हम लोगों को इंटरप्ट कर रही है ना? मैंने तो उनकी पूरी बात सुन ली है, और मेरी बात तो वो सुने ना।
जी जी, एक एक करके जवाब दीजिए सभी। जी
हाँ, तो अब वो अब मेरी बात अगर आप सुनना चाहते हैं तो सुन सकते हैं, नहीं तो आप अगर आपको इंटरफेयर करना है तो मैं बंद कर सकती हूँ, मुझे कोई वो नहीं है अधिकार।
जी जी सीमा जी अपनी बात पूरी करिए। जी
और हम सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये मुद्दा इसलिए इस समय गरमाया क्योंकि यहाँ पे यूपी में इलेक्शन थे।
जी
यूपी में ऐसा कोई भी कम्युनल टेंशन, कम्युनल हमेशा सौहार्द की बात हो रही थी, कोई भी ऐसा मुद्दा उनको मिला नहीं, तो इन्होंने कर्नाटका से वो मुद्दा उठाया और यूपी के इलेक्शंस को इस कम्युनल वो देने की, रंग देने के लिए इन्होंने ये वो मुद्दा उठाया।
जी जी सीमा जी, सबसे बड़ी बात यह है कि स्कूल जी
ये अभी तक मुद्दा ऐसा कुछ नहीं था।
जी
जहां जहां बीजेपी की सरकार है वहां वहां इन लोग पूरे देश में कहीं इलेक्शन होता है तो उसकी मदद करने के लिए वो वहां पर ऐसे मुद्दे उठाते हैं।
जी
यूपी में इनका कोई मुद्दा नहीं चला। जब किसान के मुद्दे बहुत हावी हैं, सारे मुद्दे, विकास के मुद्दे बहुत हावी हैं, क्योंकि इन्होंने कोई काम नहीं किया पांच साल से, तो अब ये इस तरह का मुद्दा लाए हैं इसको एक रंग देने के।
ये राजनीति और धर्म को क्यों जोड़ा जा रहा है? ये मुद्दा शुरू हुआ है कि हिजाब पहन के स्कूल नहीं आना है, तो हिस, जी
हाँ, तो राजनीति को धर्म से हम लोग नहीं जोड़, राजनीति को धर्म से ये जो ऑर्डर आया है वो जोड़ रहा है राजनीति को धर्म से, या आपने वो जो ऑर्डर दिया, वो ऑर्डर आपने दिया है तो वो बच्चों का अधिकार है, बच्चों का अधिकार है, सिर्फ यूनिफॉर्म वो पूरी पहन रहे हैं और अपना अगर वो उनकी कल्चरल प्रैक्टिस है उनका, तो वो कल्चरल प्रैक्टिस करने के लिए उनको संविधान पूरी छूट देता है।
जी जी
और अगर ऐसी बात है तो आप ये देखिएगा कि जब बहुत पहले की बात है, आप मेरी बात सुनिए, जब हेलमेट पहनना था, हेलमेट पहनना अनिवार्य किया गया था, तब भी ये कहा गया था कि जो सरदार हैं वो चूंकि पगड़ी पहनते हैं तो वो हेलमेट नहीं पहन सकते।
सीमा जी, आपने हमने सबने पढ़ाई करी है। जी जी
तो ये देश आज ऐसे भी आदेश आए हैं जिसमें पूरी सौहार्द होता है, लेकिन ये ये जो आदेश आया ये अपने आप को एक राजनीतिक रंग लेते हुए आया है, इसलिए राजनीति इस पर हो रही है। और चूंकि यहाँ पर इलेक्शन है इसलिए ऐसी राजनीति यहाँ पर खेली जा रही है, क्योंकि ऐसे मुद्दे सबको चाहिए होते हैं, सबको ये ऐसे मुद्दे चाहिए होते हैं, और चूंकि इलेक्शंस के पहले चाहिए होते हैं।
जी
और कोई भी समानता की, ये समानता की बात जब होती जब आप सबकी उस इज्जत करते, आप उन, उनकी कल्चरल प्रैक्टिसेस की इज्जत करते, तब समानता की बात है। और यूनिफॉर्म का मतलब होता है
जी
मैं जवाब दे दूं
आर्थिक तौर पर असमानता को दूर करना, कोई कल्चरल तौर पे असमानता को दूर करने के लिए कोई
जी अनीता जी
शिखा जी, मैं जवाब दे दूं?
यूनिफॉर्म आज तक नहीं बनी है दुनिया में।
जी जी अनीता जी,
हम्म
आ, सबसे बड़े आप एक सामाजिक कार्यकर्ता हैं, मुझे बड़ी हैरानी हो रही है कि सामाजिक कार्यकर्ता को संसद और विद्यालय में फर्क ही नहीं समझ में आ रहा। अरे संसद में अगर कोई महिला, पहले पहले आप सुन लीजिए, आपने बोला हमने शांति सुना है ना, आपने बोला हमने शांति सुना, अब हम बोल रहे हैं तो आप भी सुन लीजिए ना।
नहीं सर, संसद तो विद्यालय नहीं, विद्यालय नहीं, संसद और विद्यालय में क्यों नहीं होता? हर आदमी विद्यालय की बात नहीं है।
अरे अब हम बोल रहे हैं तो आप भी तो सुन लीजिए, आप सुनना ही नहीं चाह रही हैं।
हाँ मैं सुन रही हूँ,
मेरी बात अभी पूरी हुई नहीं, आप बीच में बोल रही हैं। तो आप बताइए, संसद में अगर कोई महिला हिजाब पहन के जाती है तो उसको कोई मनाही है कि ना पहन के जाए?
नहीं नहीं तो आप भी तो बोल रही थी। हम्म
आपने कहा उमा भारती भगवा पहने, तो आप वहां पे भी पहन के जाइए, कोई मनाही नहीं है। लेकिन स्कूल कॉलेज में एक यूनिफॉर्म सबको मालूम है कि यूनिफॉर्म होती है, उस यूनिफॉर्म को आप हटा के आप इसको धर्म की राजनीति से जोड़ देंगे?
वो किसके तौर पर? देखो इकोनॉमिक है, वो आर्थिक तौर के लिए है, वो कोई कल्चरल तौर के लिए नहीं है।
आप धर्म, आप स्कूल में धर्म की राजनीति करेंगे?
आपको इतना पता होना चाहिए कि यूनिफॉर्म आई है तो वो किसके लिए आई है?
आप ये बताइए, आप सामाजिक आप सामाजिक कार्यकर्ता हैं, आप एक जब सोशल वर्कर है तो आपको ये सोचना चाहिए समाज के अंदर सबका बराबर अधिकार है।
दुनिया में कोई भी ऐसा नहीं है कि जहां पे कल्चरल के तौर पे आपने उसको यूनिफॉर्म को इम्पोज कर दिया हो।
आपके आपको ये सोचनी चाहिए।
जी जी अनीता जी, अब मैं आगे बढ़ना चाहूंगी।
नहीं नहीं, तो अगर आप ये सोचिए, अगर आपको कोई लड़कों का वो हो, लड़कों का क्लास हो और उसमें जो है कोई यूनिफॉर्म में कोई पगड़ी लगा के रखा हो, तो आपको क्या लगेगा?
आदिल जी, जी
फिर आपको लगेगा ये घर बराबरी नहीं है।
कौन से, लेकिन वो पगड़ी में यूनिफॉर्म, अरे सुनिए एक चीज सुन लीजिए, पगड़ी भी यूनिफॉर्म के अनुसार पहनते हैं।
तब आप बताइए क्या करेंगे?
आप देखा होगा सरदार भी अगर जाते हैं स्कूल में पगड़ी पगड़ी भी अगर ब्लैक कलर की पहनते हैं उस समय भाई वो उनके, आप अपने सर पे, अरे मेरी बात सुनो, वो तो आप कहाँ की बात कहाँ जोड़ रही हैं?
हाँ, तो वो यूनिफॉर्म की आप हिजाब का रंग बता दीजिए कि भाई अगर यूनिफॉर्म दुपट्टा सबका व्हाइट है तो हिजाब भी व्हाइट पहन लेंगे, अगर दुपट्टा सबका नीला है तो हिजाब भी नीली पहन लेंगे।
क्या वो बिना यूनिफॉर्म के जाते हैं?
आप हिजाब को प्रतिबंधित नहीं कर सकती हैं।
अरे आप बिना यूनिफॉर्म के जाते हैं? कोई सरदार बता दो बिना यूनिफॉर्म के जाता हो, कोई सरदार बिना
जी, आप दोनों को मैं
तो कौन
यूनिफॉर्म के जाता हो तो
रोकना चाहूंगी, आगे बढ़ना
बिना
बता दीजिए, या
चाहूंगी। आदिल जी,
कौन रंग की कोई बात नहीं हो रही है यार, रंग की कोई बात नहीं हो रही है।
कोई सरदारनी ऐसी हो जो बिना यूनिफॉर्म के जाती हो।
आप
आप कहाँ
आदिल जी, मैं ये
कहिए रंग की, आप आप
कैसे जोड़ रही हैं?
पूछना चाहूंगी कि जो
आप
ये कि बैठे हुए हैं हमारे
हिजाब है
बिल्कुल धर्म की राजनीति को
साथ, आप बताएं क्या उनको
वो कहाँ कहाँ
भड़का रही हैं,
रंग से कोई मतभेद
पहनना
आप धर्म को
है? कोई
अनिवार्य होता है?
भड़का रही
मैं
रंग से कोई मतभेद
हैं।
आप दोनों को, अनीता
आप ऐसी
नहीं है।
जी, सीमा जी,
सामाजिक कार्यकर्ता नहीं है,
यूनिफॉर्म में रंग बता दे कि
अनीता जी, सीमा
आप
इस रंग की
जी,
सामाजिक कार्यकर्ता नहीं है, आप धर्म को
हिजाब पहननी है, बस बच्चियां
एक एक करके जवाब
भड़काने
सारी उस रंग के हिसाब
दीजिए।
वाली हैं,
पे हिजाब पहन लेंगी।
अनीता जी, सीमा जी,
धर्म को भड़काने वाली हैं आप।
आप बताइए, आप जो हमारे साथ और मेहमान बैठे हुए हैं वो खुद बता सकते हैं कि रंग से कोई मतभेद नहीं है उन लोगों को।
जी।
आप किसी भी कह दीजिए ब्लू कलर की हिजाब पहन के आनी है, वो ब्लू कलर की पहन लेंगी।
आदिल जी, आपसे पूछना चाहूंगी कि जो ये हिजाब है वो कहाँ कहाँ पहना जाता है और कहाँ उनको छूट होती है?
आप ये कौन सी बात होती है कि वो हिजाब को भी, दुपट्टा है, दुपट्टे को अगर सर पे कोई ढक लेता है या दुपट्टे को आप कंधे से पहन लेता है तो क्या
सीमा जी, रोकना चाहूंगी आपको।
यही इस्लाम में वाजिब है कि
वो गलत हो गया?
अरे हिजाब और दुपट्टे को एक
अनीता जी,
खातून हिजाब पहने, लेकिन अगर कोई नहीं पहनता है ये
पहना रही हैं आप।
जी
तो ये उसको जाके आप जबरन नहीं कह सकते। मसलन मैं हूँ या कोई भी धर्म का आदमी, वो जाके किसी भी लड़की को जबरदस्ती हिजाब नहीं पहना सकता है, उसकी उसका राइट है, पहन रही है पहन रही, नहीं पहन रही है नहीं पहन रही है, लेकिन इस्लाम में है।
जी बिल्कुल जी।
अब जैसे अभी ये हमारी जो सामाजिक एक्टिविस्ट है वो बहुत सही कह रही है कि अगर मसलन कोई हमारे सिख भाई है, अगर पगड़ी के साथ जा रहे हैं ठीक है, वो यूनिफॉर्म पहन के जा रहे हैं, लेकिन पगड़ी उनकी आइडेंटिटी है।
आप एक बात बताइए, पगड़ी में और हिजाब में
हाँ,
आप चुप जरा दो मिनट, अब मैं अपनी बात रख लूं, मैं आपके बीच में नहीं बोल रहा था।
फर्क नहीं है, ये बताइए। आप आपके बाल, उनके बालों के, वो अपने बालों को खुले छोड़ के चले जाएं?
उनकी आइडेंटिटी है, वो ड्रेस पहन के जाते। आप ये कह सकते हैं कि जो हमारे लड़कियां हैं वो यूनिफॉर्म में भी आए, हिजाब पहन के भी आए, लेकिन आप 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 ये नहीं कह सकते हैं कि आप हिजाब पहन के नहीं आएंगे, उसका उसका मसला है लड़की का।
नहीं, आप बताइए, क्या सरदार अपने बाल खुले छोड़ के जाए? जब उनके यहाँ केश होते तो केशों को बांधे नहीं वो। अरे भाई आप कैसी बातें कर रहे हैं, पढ़े लिखे होकर आप कैसी बात कर रहे हैं? अगर हम उनके केश लंबे हैं तो केश लंबे छोड़ के चले जाए, चोटी
आप कैसे फिर कहते हैं कि आपको फ्रीडम है। दूसरी बात यह कि समाज जो है, समाज
अनीता जी, एक एक करके,
बना के जाए।
स्कूल चलाता है, स्कूल समाज को नहीं चलाएगा।
एक एक करके आपको मौका देंगे जी।
आपका जो विद्यालय है वो समाज को नहीं चलाता है।
आदिल जी, लेकिन ये मुद्दा इससे पहले क्यों नहीं उठा?
समाज आपके
क्योंकि हमने भी पढ़ाई की है, हमारे साथ भी मुस्लिम बहनें पढ़ी हैं, वो
उससे पहले इसलिए नहीं उठता था मैडम,
क्योंकि उसके पहले
स्कूल में स्कूल
इससे पहले
आपकी बीजेपी गवर्नमेंट नहीं थी ना वहां पे, इसलिए नहीं उठा।
यूनिफॉर्म में रहती थी और आती हिजाब में थी
बस आप ये बिल्कुल सीधी सी बात समझ लीजिए कि पहले कोई इलेक्शन नहीं था,
पहले इतनी नफरत
जी।
कम्युनल टेंशन नहीं फैलाना था, इसलिए नहीं उठा।
से जो पहले इस तरह से जो है वो स्कूल और कॉलेजों के सिलेबस को चेंज करने की बात नहीं होती।
लेकिन क्लास के अंदर जहाँ पे यूनिफॉर्म में सब रहते हैं, स्कूल का जो पूरा ग्राउंड होता है स्कूल, जी
ये आप जो यहाँ पर कोऑर्डिनेट कर रही हैं, आप ये बताइए कि आपका ओरिएंटेशन क्या है? आप तो एक तरह से सीधे आपको न्यूट्रल स्टैंड लेना चाहिए। आप तो इतना तेज स्टैंड ले रही हैं कि आपको लग रहा है कि, मुझे तो लग रहा है कि आप ही बीजेपी की प्रवक्ता लग रही है मुझे तो।
जी। बीजेपी की साइड कैसे ले ली मैंने?
वाह वाह वाह,
मैं तो जो बात कर रही हूँ, क्या आपने पढ़ाई नहीं करी?
नहीं नहीं, आप ही तो ले रही है, आप तो सीधे सीधे ये फैसला ले रही है कि समानता नहीं कैसी।
एक मिनट सीमा जी, सीमा जी, क्या आप स्कूल में नहीं पढ़ी है, कॉलेज में नहीं पढ़ी है?
आप यहाँ पर बहस कराने आई हैं तो आपकी समानता को करिए ना, आप ये तो आप तो मुझे लग रहा है कि आपके जो बातों से निकल के आ रहा है कि जैसे कि
क्या आपके साथ मुस्लिम छात्राएं नहीं थी। सीमा जी, ये बताइए कि स्कूल के परिसर में कौन सी महिलाएं, मुस्लिम महिलाएं बुरके में और हिजाब में घूमती थी, ये मुझे बता दीजिए। पूरे क्लास में
हमारे साथ एक शबनम महिला पढ़ती थी, मेरी बहुत अच्छी मित्र थी शबनम महिला।
देखिए
स्कूल
सुन लीजिए,
उसके अंदर
परिसर की बात कर
मैं आपको
स्कूल
रही हूं मैं
बता रही हूँ, शबनम हमारे साथ पढ़ती थी, मेरी आज भी बहुत
स्कूल परिसर के अंदर, देखिए एक बात
जी।
अच्छी मित्र है वो, लेकिन वो हिजाब में आती थी, स्कूल में हिजाब नहीं पहनती थी, वो वो अपने बैग में रख देती थी, फिर जाते वक्त भी पहनती थी।
हम बता दें आपको, स्कूल परिसर के अंदर, स्कूल परिसर के बाहर, स्कूल परिसर के अंदर सिर्फ स्कूल का कानून नहीं चलता है। यूनिफॉर्म अगर है वो यूनिफॉर्म पहनने से नहीं मना कर रही है बच्चियां।
ये मैं मैं आपको आज भी बहुत अच्छी मित्र है हमारी, आज भी बहुत अच्छी मित्र है हमारी।
अगर आपकी यूनिफॉर्म में दुपट्टा है, अगर कोई दुपट्टे से सर ढक लेता है, कोई दुपट्टे को पहन लेता है, तो इसमें कोई वो नहीं है।
जी, ढकने को, सर ढकने को नहीं मना किया गया है जी।
तब आप तो आप लोगों को नहीं नजर आएगा ना।
आपको मैं क्या कह रही हूँ, मैंने कहा मैं शबनम एक बता रही हूँ, मेरे साथ पढ़ती थी, उसके बाद वो अपना जो है बुर्का पहन के आती थी, लेकिन अपने क्लास में नहीं पहनती थी, क्लास में उतार के अपने बैग में रखती थी, उसके बाद क्लास यूनिफॉर्म में आती थी।
अरे मैडम, कल कोई स्कूल का ये कानून बना दे कि आप यहाँ के ऊपर जो है कोई भी जो अलग अलग धर्म के लोग आते हैं वो अपनी आइडेंटिटी के साथ नहीं आएंगे, चाहे उसमें अलग अलग बरादरियां हैं, अलग अलग उसमें है। तो स्कूल जो है, स्कूल को लॉ बनाने का, कानून बनाने का अपने वो समाज के लिए लॉ नहीं बनाएगा, वो किसी धर्म के लिए लॉ नहीं बनाएगा वो।
आप ये बताइए, आप जो सरदार की पगड़ी के लिए बात कर रहे हैं, क्या वो बाल खुले छोड़ के आएंगे या चोटी बना के आएंगे?
नहीं देखिए, आप बहस किस बात की है और आप जो यहाँ पर कोऑर्डिनेट कर रही हैं वो सुन ले, क्योंकि कोई कोर्ट से आदेश नहीं हुआ था, ये सरकारी आदेश है और सरकार किसकी है ये आप लोग समझ सकते हैं कर्नाटका में।
आप खुद सोचिए, आप कैसी बात, आप एक सरदार की पगड़ी को इसके हिजाब से जोड़ रही हैं। आप ये बताइए, आपने
बस
सीमा जी,
क्या कहा?
सबसे सौ की
जी
आप सरदार की पगड़ी को लेकर कह रही है कि वो बाल खुले छोड़ के आएंगे या चोटी बना के आएंगे, आप उसको कैसे हिजाब से जोड़ सकती है?
सीधी बात यही है।
अरे आप इतनी पढ़े लिखे होकर इतनी ऐसी बातें करोगे तो हास्यप्रद बातें लग रही हैं आपकी, बड़े हास्यप्रद बात लग रही है आपकी।
हम आप गैर जो आप असमानता की बात कर रही हैं कि वो अलग दिखेंगी, हम उस पॉइंट पे बोल रहे थे, हम उस पॉइंट पे बोल रहे थे कि आप जो अलग दिखने की बात बोल रही थी, हम उस पे बोल रहे थे, ठीक है ना।
आप सरदार के साथ जोड़े हो कि वो पगड़ी पहन के आते हैं और इसलिए हम लोग ये पहन के आएंगे। अरे भैया वो बाल खुले छोड़ के आएंगे, चोटी बना कर आएंगे, क्या करके आएंगे?
मैडम, आप जो बात कर रही हैं, आपको यह मालूम होना चाहिए कि वो उनकी आइडेंटिटी है, ये मुसल, ये
अरे आइडेंटिटी
हम्म
मुस्लिम लड़की की आइडेंटिटी है, दोनों के मजहब में उनके उनके यहाँ पे भी है।
आपकी वो आइडेंटिटी नहीं, अरे आप ये बताइए यूनिफॉर्म में क्या सरदार बिना यूनिफॉर्म के आते हैं? कौन सरदार आप दिखा दीजिए बिना यूनिफॉर्म के आते हैं?
अरे तुम आप वहां भी कहिए कि लड़कियां हिजाब के नीचे यूनिफॉर्म पहन के आएंगी, आप कौन मना कर रहा है कि आप मत कहिए कि यूनिफॉर्म पहन के ना आए।
अरे उनकी आइडेंटिटी है, सुन लीजिए, उनकी आइडेंटिटी है ये पीली पगड़ी पहने या लाल पगड़ी पहने, लेकिन वो उसी यूनिफॉर्म की पगड़ी पहन के आते हैं।
अच्छा, सबसे बड़ी बात तो ये भी है कि जो ये मुद्दा है ये कोर्ट के अंदर
अगर ब्लैक होती है तो ब्लैक पहनते हैं, नीली
आप
सबजुडिस
होती है तो नीली
आप
हो चुका है ना, तो आप
पहनते हैं।
आपकी
पगड़ी का कलर भी वही होता
बहस भी क्यों कर रही हैं उसी
नीली,
है जो यूनिफॉर्म
तरफ से? हम्म
नीली, अगर आपकी स्कूल की ड्रेस नीली है
का कलर होता है।
जी,
हम बहुत से सरदार पढ़ते हैं, लेकिन वही कलर पहनते हैं जो
या किसी और कलर की है तो आप हिजाब उसी कलर का पहन के आइए, आप रखिए
आदिल जी,
कलर उसको होता है।
कानून, क्यों नहीं रख रही हैं आप?
आदिल जी, ये कट्टरपंथी जो देखने को मिल
कैसी बातें कर रहे हैं आप?
चलिए बस हो गया ना।
रही है इस वक्त, तो इसकी वजह क्या है?
जबरदस्ती आप अपना बेकार रहे हैं, आप हदों की कसम से समझने की कोशिश ही नहीं कर रहे, ऊपर से आप उसको सही ठहराए जा रहे हैं। आप धर्म को
आदिल जी,
नहीं क्या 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 समझ लूं, आप बताइए जरा सर, जब मुझे समझाइए जरा, मैं क्या समझा लूं, आप मुझे ही समझा दीजिए जरा।
बढ़ावा दे रहे हैं, आप धर्म की राजनीति को बढ़ावा, हिंदू मुस्लिम की राजनीति को, जिस बच्चे को नहीं भी मालूम कि मुस्लिम है उसको दिखाना चाह रहे हैं।
पार्टी बैठी हुई है सत्ता में जो धर्म की राजनीति पे आ गई है, धर्म को आप कैसे अलग कर देंगे?
अरे हम लोग एक होकर रहे हैं, गुलदस्ता है हिंदुस्तान एक अच्छा, उस गुलदस्ते को सजा के रखिए, उस गुलदस्ते को बिखेरिए नहीं।
यहाँ के ऊपर जो है वो पूरी धर्म की राजनीति की बुनियाद पार्टी एक, एक सत्ता में बैठी हुई है।
आप जैसे लोग गुलदस्ते को बिखेरने का काम करते हैं।
हाँ वो तो पता है, बी जे पी कितना गुलदस्ता सजा के रखती है वो तो सबको पता है ना।
हिंदुस्तान एक बहुत अच्छा गुलदस्ता है, उसको बिखेरने का काम मत करिए,
प्रधानमंत्री जाके डुबकी लगा के चले आते हैं, वो धर्म की राजनीति नहीं है वो।
तो आप ही तो उस गुलदस्ते को एक नहीं कर रही है ना, आप ही तो फर्क कर रही है ना गुलदस्ते को।
धर्म की राजनीति मत करिए। हम धर्म की राजनीति नहीं करते हैं, हम तो एक समान, हम तो
हर फूल अलग अलग होता है, तो आप कैसे
कहाँ
चाहते हैं एक समान होकर
मान सकती हैं कि सब गुलाबी है?
कहाँ है ये?
कायदे से लोग रहे यहाँ पे।
आप ही कह रही है कि अलग अलग फूलों का गुलदस्ता है, तो आप ही इज्जत नहीं कर रही है ना उन फूलों की।
स्कूल कॉलेज में आप जो है हिजाब पहना के आए और कह कि हमारी आइडेंटिटी है।
और प्रधानमंत्री भी नहीं बोलते हैं, उनकी उनके उनके न बोलने ने पूरे मुल्क को खराब कर दिया है।
वाह वाह वाह, अपनी बात को आपको इस तरह से कहना बहुत शर्मनाक बात है।
सीमा जी, मेरा एक सवाल है कि जो देश है वो धर्म से चलेगा या कानून से?
धर्म की राजनीति कहाँ नहीं है,
इनके धर्म से चलेगा, ये अपने धर्म से चलाना चाहते हैं, ये धर्म की राजनीति करना चाहते हैं।
ये कानून नहीं है, ये कानून कानून जो है संविधान से चलता है और संविधानिक अधिकार है ये,
शर्म आनी चाहिए आपको। संविधान जो है,
संविधान
आप समझ लीजिए।
संविधान को
कोई अभी बोल
जी,
ताक पे रख दिया आप लोगों ने।
रहा था धर्म से चलेगा कि कानून, तो
चलेगा ना,
तो विवाद क्यों
यही है।
धर्म से चलेगा।
हो रहा है? जब इंसान को इस बात का अधिकार है कि वो जो चाहे वो पहने, तो विवाद किस बात का है?
तो तो, तो वो उन्होंने अपना कानून के तहत ही वो गई थी कोर्ट में कहने के लिए कि ये ठीक है।
जी
तो विवाद तो आप लोग ये बहस करके इसको ये रंग दे के इलेक्शन में यूज करके यही आप लोग यही सब लोग करना चाहते हैं, तो वो करें।
जी जी
उन्होंने तो ऐसा कुछ विवाद करने के लिए नहीं किया, वो तो लड़कियां जो नहीं उनको अधिकार मिल रहा था वो तो कानून के संरक्षण में गई थी भाई कि भाई हम हमको बताया जाए।
जी
तो ऐसा कोई ये विवाद तो ये चैनल्स ये मीडिया बहस करके इस यूपी इलेक्शंस में और जो इलेक्शंस हो रहे हैं उनमें फायदा दिलाने के लिए ये
जी
वाह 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 वाह,
बहसें हो रही हैं,
जी।
जहां
बस सीधी सी बात है।
अनीता जी, अनीता जी, मेरा आपसे एक सवाल है।
आपकी ऐसी बात आ जाए वहां आप इस तरह की बात करेंगे।
छोटे बच्चे जय श्री राम के नारे लगा रहे हैं, भगवा झंडा लेके दिखाई दे रहे हैं, तो छोटे बच्चों के मन में जो सब चीजें आ रही है, छोटे बच्चे भी इसमें इन्वॉल्व हो रहे हैं, क्या कहेंगे इस पे?
देखिए, मैं तो सीधा कहती हूँ, स्कूल कॉलेज में कई धर्म की राजनीति, वहाँ पढ़ने जा रहे हैं, पढ़ने का काम करना चाहिए, चाहे वो कोई भी हो, चाहे कोई भी हो।
जी।
हम हमारा मानना यह है कि जब आप किसी गुरु कुल में जा रहे हैं, पढ़ने जा रहे हैं, तो अपनी पढ़ाई से मतलब रखिए, अपनी यूनिफॉर्म से मतलब रखिए। वहाँ पे ना आपको हिंदू की बात होनी चाहिए ना मुस्लिम की बात होनी चाहिए। वहाँ हम सब ए, हमने कहा कि हिंदुस्तान एक हमारा बहुत अच्छा गुलदस्ता है, उस गुलदस्ते को हमें सजा के रखना चाहिए, ना कि उसको बिखेर के रखना।
नहीं तो फिर वो जो भगवा भगवा गमछे पहन के उन लोगों ने जय श्री राम के नारे लगा के उस लड़की के के पीछे उन्होंने जो गुंडागर्दी करी उसका जिम्मेदार कौन होगा?
हमने तो सबका साथ, सबके विकास और सबके विश्वास की बात करते हैं, लेकिन आ हम तो सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे संतु निरामया पे की बात करते हैं, लेकिन ये धर्म की राजनीति कौन कर रहा है, ये कौन इस चीज को बढ़ावा दे रहा है, ये आप लोग को समझना है, आप लोग को इसको दूर करना है।
नहीं तो ये भगवा गमछे जो अलाउड है, जो भगवा गमछे के लगा के और आप लोगों ने जुलूस निकाला और उस बच्ची के पीछे पीछे गए, इतनी गुंडागर्दी करी।
हम नहीं दूर करेंगे। आप अगर आप जैसे लोग, पढ़े लिखे लोग इसको बढ़ावा देंगे और कहेंगे हमारी आइडेंटिटी है और सरदारों की पगड़ी से इसको जोड़ेंगे तो बड़ी शर्म की बात है।
बिल्कुल आइडेंटिटी है, बिल्कुल आइडेंटिटी है।
आप खुद सोचिए क्या सरदार जो है बाल खुले छोड़ के चले आएंगे, चोटियां बना के चले आएंगे, लेकिन यूनिफॉर्म के आधार पर वो पगड़ी पहनते हैं अपनी।
आप कह रही हैं कि हमारा हमारे जो इंस्टीट्यूट हैं वहां पे सिर्फ पढ़ने के लिए जाना चाहिए, वहां धर्म की राजनीति नहीं होनी चाहिए। बिल्कुल राजनीति धर्म की नहीं होनी चाहिए, लेकिन जब सूर्य नमस्कार को कहा जाता है कि स्कूलों में करवाया जाए और मदरसों में करवाया जाए, तो क्या वो धर्म की राजनीति नहीं होती है?
अगर कहीं ब्लैक ड्रेस है, ब्लैक पैंट है तो ब्लैक पगड़ी होती है, नीली पैंट है तो नीली पगड़ी होती है, वो पीली और लाल पहन के नहीं चले आते हैं।
सूर्य नमस्कार का क्या लेना देना है मदरसों से और स्कूलों से?
इस चीज को समझिए आप। लेकिन आप तो ऐसे कह रहे हैं, आप सरदारों के पगड़ी से उनके हिजाब को जोड़ रहे हैं। हद होगी, हास्यास्पद बातें कर रहे हैं यहाँ
अरे तो ये बताइए
आदिल जी,
पे चैनल में बैठ के, आप
आप के
आदिल जी, मिशनरी यूनिवर्सिटी नहीं थी वो जहां से ये विवाद शुरू हुआ है, वो एक सरकारी यूनिवर्सिटी थी, तो फिर धर्म का रंग क्यों दिया जा रहा है?
चैनल में बैठ के हास्यास्पद बातें कर रहे हैं आप।
मैडम, हम बिल्कुल कह, गलत कहते हैं कि धर्म का रंग नहीं देना चाहिए, हम बिल्कुल नहीं कहते किसी भी
जी
आप उसको बढ़ावा दे रहे हैं,
इंस्टीट्यूट में, किसी भी तालीमी
देखिए एक बात है, ये जो कोऑर्डिनेटर्स हैं, ये जो भी हैं, ये कोई देखिए कल्चरल प्रैक्टिसेस और धर्म बिल्कुल अलग अलग चीजें होती हैं।
आप बढ़ावा दे रहे हैं उसको कि आइडेंटिटी है, होना चाहिए। आप बढ़ावा दे रहे हैं, आप कह रहे हैं आइडेंटिटी।
उनकी ये कल्चरल प्रैक्टिस है।
अच्छा आप बताइए, आप ये बताइए, ये केवल
अगर आप लोग इतना नहीं समझते हैं तो फिर
देती हैं
चेहरे को, चेहरा पूरा खुला है, खाली आप ये पहने तो हुए हैं, और जबकि
कुछ नहीं समझ सकते हैं, क्योंकि आप लोगों को चाहिए ही वो धर्म, इसलिए आप लोग बार बार धर्म की बात कर रहे हैं।
डाल रही है उनका।
हिजाब होता है कि चेहरा भी ढका रहता है।
अब गड़ा हुआ उनकी जो गड़ी हुई हिस्ट्री है, क्यों डाल रही है उसको आप?
आप देखिए सामने आपके महिला जो दिख रही है,
आप कहिए कि सूर्य नमस्कार नहीं होगा,
जी
मेन ये होता है चेहरा भी आप अपना ढकते हैं, लेकिन चेहरा तो आपका पूरा दिख रहा है।
आप कहिए कि जो है वहां के ऊपर यूनिवर्सिटी के कैंपस में जाके जय श्री राम के नारे लगा रहे। राम हमारे लिए बहुत पवित्र है, मुकद्दस है हमारे लिए।
जी
हम उनका, हमारी पूरी उर्दू और लिटरेचर देखिए उठा के राम के, श्री राम जी के उसमें तकद्दुस में भरा हुआ है।
आदिल जी, जय श्री राम के नारे लगे हैं तो अल्लाह अकबर का नारा भी लगा है और पांच लाख की फंडिंग भी की गई है, इस पे क्या कहेंगे?
जब वहां श्री राम के नारे लगाए जा रहे हैं जाके, तो वो राजनीति जो हो रही है वो क्या धर्म के आधार पे नहीं हो रही है?
जी
अरे तो मैंने कहा ना दोनों तरफ से बातें हो रही है ना।
जी आदिल जी, जी अनीता जी, मैं एक मिनट रोकना चाहूंगी आपको। आदिल जी, जिस तरह से जी
तो आप कहिए कि सूर्य नमस्कार भी जो हो रहा है वो गलत हो रहा है, नहीं होना चाहिए स्कूलों में।
जी वो भी गलत है, जय श्री राम के नारे लगाए जा रहे हैं इस तरह से और स्कूल के बच्चे ये सब कर रहे हैं, ये चीज गलत है, वो गलत है, तो ये कौन सा सही है कि अल्लाह अकबर के नारे लगाए जा रहे हैं और पांच लाख की फंडिंग की गई है?
आप एक एक सरदार जी को या किसी एक जैन को या एक क्रिश्चियन को आप उसको फ्रीडम दे सकती हैं।
देखिए, ये जो यहाँ इन्होंने जो अभी बोल रही थी कि तो अगर वो एक लड़की है और अगर उसके पीछे हजार लड़के खड़े होकर जय श्री राम के नारे लगाएंगे और उसके अगर वो डरी हुई लड़की तो जनगणमन तो नहीं गा सकती है ना, जनगणमन तो नहीं गा सकती और
जी जी तो ये फंडिंग किस तरह से सही है? तो इसको बढ़ावा देना हुआ
अरे सीमा जी,
सारे जहां से हिंदुस्तान अच्छा हिंदुस्तान हमारा तो नहीं गा सकती है।
सीमा जी, ये बढ़ावा देना हुआ।
उसके डर में, उसके रिएक्शन में अगर उसने अल्लाह अकबर एक ने लड़की ने कह दिया, उसके लिए आप इतनी बड़ी उसको वो करेंगे, उसके पीछे जो
जी ठीक है, उसने धर्म, अपना धर्म का सपोर्ट किया, मैं इससे वाकिफ करती हूँ सीमा जी,
सीमा जी
गुंडे हजार
लेकिन उस ये
ये लड़की डरी
गुंडे
फंडिंग,
हुई लग रही है आपको?
जय श्री राम के नारे लगा रहे थे उसको नहीं बोलेंगे आप लोग?
सीमा जी ये लड़की डरी हुई लग रही है आपको? जो आप देख रहे हैं डरी हुई लग रही है लड़की आपको?
अरे आपके पीछे हजार गुंडे डाल दिए जाए और आपको जय श्री राम के नारे लगाए जाए तो आप डरेंगे नहीं क्या?
आप बताइए डरी हुई लग रही है आपको? कैसी बातें कर रहे हैं आप, कैसी बातें कर
आप तो नहीं डर सकती, मैं तो खुद डर
सीमा जी आप
रही हैं आप?
जाऊंगी।
कह रही है कि जिन्होंने जय श्री राम के नारे लगाए वो गुंडे थे,
कर रही है तो इसका मतलब ये उसको डरना चाहिए,
हाँ
जिन्होंने जय
अरे वाह, इसका
उसको डरना
श्री राम के
हाँ,
मतलब आप
नारे लगाए वो गुंडे थे।
गुंडे ही तो उनकी आप एक्टिविटी देखिए, वीडियोस देखिए कैसे वो गुंडे थे।
कैसी बात, अल्लाह अकबर के नारे भी तो लगे, दोनों तरफ से नारे लगे ना एक तरफ से।
जो भी हम तो कहेंगे कि जिन्होंने भी ऐसे नारे लगाए विद्यालय में किसी एक लड़की के पीछे गए,
और हिजाब जो होता है पूरा चेहरा ढकने के लिए होता है, चेहरा
बात
वो
तो आपका पूरा
यही है
सब गुंडे होंगे।
खुला है।
कि इसे धर्म की राजनीति क्यों बनाया जा रहा है? ये स्कूल के बच्चे थे, आखिर इसे धर्म का मोड़ क्यों दिया जा रहा है?
ये आप जैसी बहसें बना रही हैं और आप जो, हाँ, ये जो ये पूरे जो मीडिया चैनल्स हैं, ये जो इस इलेक्शंस में सहायता करते हैं बी जे पी को, ये वो मुद्दा बना रहे हैं और कोई नहीं मुद्दा बना रहा है इसको।
ये धर्म की राजनीति को बढ़ावा दे रही है आप बैठ के यहाँ पर, आप यहाँ बैठ के धर्म की राजनीति को और बढ़ावा दे रही है, आप हवा भर रही है, आप लोगों को ये बताना चाह रही है, आप सब आप धर्म की राजनीति को
तो धर्म की राजनीति कर रही है, उनके पास राजनीति करने के लिए कुछ है ही नहीं।
देखिए भैया, ये तो बहुत कंटिन्यूअसली बोल रही है, हम नहीं बोल पाएंगे।
बढ़ावा दे रही है, जात पात की राजनीति कर रही है, हिंदू
आप जो ये बैठी है बी जे पी वाली
आदिल जी, आदिल
मुस्लिम की राजनीति कर रही
कंटिन्यूअस बोल रही है,
जी मैं आपसे
है,
ये तो एक बार भी रुक
पूछना चाहूंगी,
तुष्टिकरण की
ही नहीं रही है।
अनीता जी रुक जाइए, अनीता जी, अनीता जी एक एक करके
राजनीति आप लोग कर रहे हैं, तुष्टिकरण की राजनीति आप लोग करते हैं।
ये तो ये बोलती रह रही है, बोलती रह रही है, तो जब उनको बोलना है और आपको भी उनका ही बारे में बा, बात करनी है तो फिर हम लोगों को बुलाया ही क्यों?
बोलिए। आदिल जी, आदिल जी, आपके धर्म में बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिनके बारे में बहुत ज्यादा मान्यता है, बहुत ज्यादा माना जाता है, हिजाब भी बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा है इस चीज का, तो कहीं कहीं पे इसकी छूट भी होती है। जैसे घर में या आस पड़ोस में जाती है महिलाएं तो जरूरी नहीं कि वो हिजाब पहन के ही जाए, फ्रीली जा सकती हैं, दुपट्टा डाल के भी चली जाती हैं। और स्कूलों में भी यही देखा गया है कि सिर ढक के वो पढ़ती हैं।
मैडम आप इसको ऐसे समझिए, इसको आसान शब्दों में कि इस्लाम में शराब पीना हराम है, लेकिन अगर कोई मुसलमान पी रहा है तो उसको जाके कोई कत्ल कर देगा, कोई मार देगा उसको।
जी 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 जी
उसी तरीके से हिजाब इस्लाम में पहनना जायज है, वाजिब है। अगर कोई लेडी नहीं पहन रही है, ये उसका अपना राइट है, इस्लाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वो गलत कर रही है, लेकिन उसका राइट है अपना, नहीं पहन रही है।
जी तो इसे अब जो कानून की मांग, जी कानूनी रंग देने की बात जो कही जा रही है, आप उससे कितना वाकिफ रखते हैं? क्या इसमें कानून बनना चाहिए या फिर इसमें महिलाओं की सहमति होनी चाहिए, वो पहनना चाहे तो पहने या फिर ना पहनना चाहे तो वो ना पहने?
मैडम मैं आपको एक चीज बताऊं कि
हाँ, ये ये बेस्ट है, महिलाओं को हक दिया जाना चाहिए, महिलाओं को जिम्मे छोड़ दीजिए।
गया एक है
कोई एक स्पेशल महिला, अगर इसमें मैं भी अगर सर ढकना चाहती हूँ तो ठीक है,
कानून बना दिया जाए उसके लिए। अरे कानून जो है, कानून किसके लिए बनता है?
जी
कानून समाज में रहने वाले लोगों के लिए बनता है। अगर उस समाज में रहने वाला एक वर्ग कोई भी है, उसमें कोई चाहता है कि हमारी इस आइडेंटिटी को आप अप्रूवल दीजिए और हम इस आइडेंटिटी के साथ
जी
भैया स्कूल में आइडेंटिटी स्कूल की चलती है
जाना चाहते हैं, कोई जाए ना जाए उसके बाद अलग मसला है, तो
जी
भैया, स्कूल कॉलेज में आइडेंटिटी स्कूल कॉलेज की चलती है, आपकी नहीं चलती है।
आप उसमें इनको प्रॉब्लम क्या है? अगर सौ लड़कियां किसी स्कूल में पढ़ रही हैं और दस हिजाब के
अरे भैया
जी
साथ आती, नब्बे
आप समझने की
अनीता जी,
नहीं आती
बात ही नहीं कर रहे।
अनीता जी अपनी बात
हैं, या नब्बे हिजाब के
स्कूल कॉलेज में जो
पूरी कर लेने दीजिए।
साथ आती, दस नहीं आती हैं।
जी
आइडेंटिटी होती है वो स्कूल कॉलेज की चलती है कि आपकी चलेगी, ये बताइए आप। स्कूल कॉलेज कोई भी हो तो वहाँ की आइडेंटिटी चलेगी ना, वहाँ की यूनिफॉर्म चलेगी ना, कि आपकी
स्कूल कॉलेज कहाँ पे होता है? वो समाज में होता है। स्कूल कॉलेज, स्कूल कॉलेज समाज के बाहर नहीं होता है।
नहीं तो क्या आपकी चलेगी?
आइडेंटिटी चलेगी?
स्कूल कॉलेज में क्या आपकी चलेगी? हम लोग इसकी सबकी नहीं चलेगी तो क्या आपकी चलेगी?
नहीं, मैंने कहा स्कूल की चलेगी ना, वो जिसका भी स्कूल है स्कूल की चलेगी ना, ना आपकी चलेगी ना किसी की चलेगी।
आप अपनी सरकार बना के उनको सब स्कूल कॉलेज में ऐसे आदेश दे देंगे?
स्कूल का स्कूल हमने देखा है, स्कूलों के लॉ बदलते हैं।
आइडेंटिटी स्कूल की चलती है, यूनिफॉर्म स्कूल की चलती है, आपकी आइडेंटिटी चलेगी वहां पे। आप खुद सोचिए, किसी भी धर्म की आइडेंटिटी चलेगी, किसी धर्म की आइडेंटिटी नहीं चलेगी वहां पे, किसी धर्म की नहीं चलेगी।
नहीं तो आपकी चलेगी, आप आप अपना चला लेंगी?
आपकी आपके स्कूल की आइडेंटिटी चलती है, स्कूल की यूनिफॉर्म चलती है। आप आइडेंटिटी की बात कर रहे हैं,
तो आप सूर्य नमस्कार को क्यों कह देंगे
स्कूल की
आइडेंटिटी आपके
कि
यूनिफॉर्म से कौन परहेज कर रहा है?
स्कूल के बाहर है, स्कूल के अंदर आइडेंटिटी नहीं चलती है।
कौन कह रहा है कि स्कूल की यूनिफॉर्म नहीं हो सकती?
स्कूल के बाहर आप, आप अपनी आइडेंटिटी दिखाइए ना, आप स्कूल के बाहर दिखाइए।
ये ये योगा स्कूलों में ले आते हैं, आप सूर्य नमस्कार ले आते हैं, आप कहते हैं कि फला ये करिए फला करिए, वो क्या होता है?
पहले भी तो लड़कियां स्कूल पढ़ने आती थी, मुस्लिम लड़कियां, वो पहन के आती थी, अपने बैग में रख देती थी, फिर उसके बाद बैग से निकाल के पहन के जाती थी, रास्ते में पहन के आती जाती थी, लेकिन वो स्कूल में नहीं पहनती थी, स्कूल में तो लपेट के अपने बैग में रख देती थी, ऐसे ही होता था।
आप अपने धर्म की राजनीति को और अपने धर्म के जो कानून है उनको लाके आप खड़ा कर देती हैं वहां के ऊपर। अरे कोई नहीं पहनता है उसका राइट है, वो जो पहनना चाहता है आप उसको कैसे मना करेंगे?
अरे पहनना चाहता है तो स्कूल के बाहर पहनेंगे कि स्कूल क्लास के अंदर पहनेंगे?
क्यों पहनेंगे स्कूल के बाहर भाई? उसकी उसका राइट है, नहीं
ठीक है मैडम बहुत बोल रही है, अब हम अब
नहीं, क्यों ये बताइए ना, क्यों
नहीं पहनना
मैं तो जा, जा, वो कर रही हूँ, मैं नहीं कर सकती जवाब, क्योंकि वो एक ही चीज का जवाब नहीं दे, इस डिस्कशन को तो होने नहीं दे रही है, वो तो बहस करती करी जा रही है।
यूनिफॉर्म नहीं पहनेंगे आप? आप यूनिफॉर्म नहीं पहनेंगी, आप यूनिफॉर्म नहीं पहनेंगे तो आप ऐसे स्कूल में पढ़ाइए ना बच्चों को, चाहे यूनिफॉर्म हो,
चाह रहे हैं वो, उनका राइट है,
सीमा जी,
ऐसे स्कूल में मत पढ़ाइए ना
ये
सीमा जी जिस तरह से आप ये बात
आप, आप
उनका राइट है।
कह रही हैं
ऐसे स्कूल में मत
आप
कि स्कूल के अंदर भी
पढ़ाइए,
कैसी बातें कर रही हैं?
पहनने की इजाजत हो, तो ऐसे तो हर जगह पे जहां पे भी मुस्लिम महिलाएं जॉब करेंगी वहां पे हिजाब और बुरके में रहना चाहिए, क्या ये सही रहेगा?
आप स्कूल में मत पहनिए।
अभी आपने देखा
नहीं देखिए, अब आप लोग सबसे बड़ी बात तो ये है
अगर पुलिस में जी
कि अगर एक
कि आप सबको एक साथ जोड़ देती हैं। हाँ,
दाढ़ी कटवा
नहीं, अगर बात हो रही है सिर्फ स्कूल परिसर की, जी
जहाँ पे वो काम कर रही है तो वहां पे भी आप तो ये इसका है, पहले आप स्कूल कॉलेज में कहोगे कि एक सा होना चाहिए, फिर कहोगे कि
अपने
जी
जहाँ उनकी वर्किंग प्लेस है वहां एक जैसा होना चाहिए, फिर थोड़े दिन बाद आप कहोगे कि बाजार में एक जैसा होना चाहिए, फिर कहोगे घरों में एक जैसा होना चाहिए।
वही यही एक सवाल है, जब कानून बनने की बात हो रही है, विवाद उठ रहा है जी,
ये आपका लिमिट तो है नहीं, इस आदेशों की कोई लिमिट नहीं है, इस आदेशों की कोई लिमिट नहीं है। अभी तो आपको परहेज हो रहा है स्कूल में, थोड़े दिनों में बाजारों में परहेज होने लगेगा, थोड़े दिनों में आपको जो वर्किंग प्लेस है वहां परहेज होने लगेगा, इसकी कोई लिमिट नहीं है।
परहेज की बात नहीं है सीमा जी, परहेज की बात नहीं है, ये इंसान पे ऊपर डिपेंड करना चाहिए कि वो क्या चाहता है। अगर कोई महिला चाहती है तो वो पहने, लेकिन स्कूल जहाँ पे डिसिप्लिन होता है, कुछ नियम कायदे कानून होते हैं।
हाँ, बस ये सबसे ज्यादा है कि उस लड़की का हक होना चाहिए कि वो क्या पहने, हिजाब पहने कि हिजाब ना पहने, उस लड़की का अधिकार होना चाहिए, बस मेरे को ये कहना है।
सीमा जी ये आप समझिए, जहाँ कुछ नियम कानून बनाए गए हैं, जहाँ सब एक समान रहे, जहाँ पे धर्म जाति एक दरकिनार रहे।
हाँ, मैं मैं देखिए, जैसे मैं कहती हूँ कि एक महिला का अधिकार होना चाहिए कि वो घूंघट करे कि ना करे, वो घूंघट में रहे कि ना रहे, और एक महिला का अधिकार होना चाहिए कि वो छोटे कपड़े पहने, बड़े कपड़े पहने, बिंदी लगाए, सिंदूर लगाए, ना लगाए, ये एक महिला का अधिकार होना चाहिए।
एक चीज सुनिए सीमा जी, सीमा जी महिलाओं का अधिकार होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए, लेकिन जी अभी तो ये बड़े बच्चों के लिए हो रहा है, ये विवाद हो रहा है जी जी बिल्कुल महिलाओं को इसका अधिकार होना चाहिए कि वो क्या करेंगी क्या नहीं करेंगी।
इसी तरीके का एक महिला का अधिकार होना चाहिए, एक लड़की का अधिकार होना चाहिए वो
आपको मालूम है जो
सीमा जी
हिजाब पहने कि ना पहने।
शादीशुदा महिलाएं होती है, जब साड़ी पहन के जाती है तो स्कूल यूनिफॉर्म की साड़ी पहन के जाती है।
उस पर आप कोई प्रतिबंध नहीं लगा सकती और ना आप उसको कंपलसरी कर सकती हैं।
सीमा जी, सीमा जी, मैं सीमा जी सुन लीजिए, सीमा जी, कईयों क्या साड़ी कंपलसरी होती है
हम दोनों के खिलाफ हैं ना, हम कंपलसरी करने के खिलाफ कि कोई कॉलेज कहे कि नहीं हिजाब कंपलसरी है वो भी है, और कोई कहे कि
ये
घर में पहनना।
प्रतिबंधित है बिल्कुल कोई पहनेगा नहीं वो भी गलत है।
सीमा जी सुन लीजिए, सीमा जी सुन लीजिए, साड़ी कंपलसरी होती है कई घरों में पहनना।
यूनिफॉर्म है स्कूल का, उसके कलर का पहन के आएंगे, आप कर दीजिए उसको, क्यों नहीं कर रही हैं आप?
अगर वो स्कूल जाती है तो स्कूल की साड़ी पहन के जाती है, उसी यूनिफॉर्म की साड़ी पहनती हैं।
बुर्का सिर्फ काला थोड़ी हो सकता हो सकता है, बुर्का तो आप किसी भी कलर का पहन सकती हैं। बिल्कुल आप यूनिफॉर्म के कलर का कीजिए, बुर्का पहन के आइए।
ऐसा नहीं, अगर आपने हिजाब पहना है तो उसी उसी कलर का बनवा लो ना जो स्कूल की है। आप मेरी बात सुने, जब साड़ी पहननी जाती, जब कई महिलाएं ऐसी हैं,
तो कौन ये मन, आप मना कर रहे हैं? आप जो तीसरे हम लोग के मेहमान है वो मना नहीं कर रहे
आपसे
अरे सुनिए, जब नहीं सुनिए तो सही, जब महिलाएं, सुन लीजिए, शादीशुदा
हैं, वो मना कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि भाई आप स्कूल के यूनिफॉर्म का जो रंग का हिजाब है वो पहन लो, तो वो कौन मना
लीजिए आप उसको
महिलाएं जब
कर रहा है?
नीला पहनिए, उसमें क्या प्रॉब्लम?
जाती है पढ़ने के लिए, कईयों के यहाँ साड़ी कंपलसरी होती है, सूट नहीं पहनती है, लेकिन वो स्कूल यूनिफॉर्म की साड़ी पहन के जाती है।
आप नीला पहनाइए, सफेद पहनाइए, गुलाबी बनाइए, लाल बनाइए, उनको उनसे परहेज नहीं है। जिस रंग का यूनिफॉर्म है उस रंग का हिजाब पहनने की बच्चियां।
आपको पता है स्कूल यूनिफॉर्म की साड़ी पहनती हैं वो लोग। तो आप यूनिफॉर्म से बढ़कर कुछ नहीं है।
अरे तो कौन मना कर रहा है कि आप कहिए कि
आपको आपको तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा है।
अगर आपके स्कूल कॉलेज की यूनिफॉर्म है तो आपको यूनिफॉर्म में रहना पड़ेगा।
आप स्कूल के यूनिफॉर्म की साड़ी पहनने को कौन मना कर रहा है?
ये वहाँ का वहाँ का देखिए, हर स्कूल में स्कूल का नियम चलता है, आपका नहीं चलेगा।
आप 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 पहले समझिए बात को।
अगर कोई स्कूल में है तो स्कूल का नियम चलेगा, आपका नहीं चलेगा।
अब आप ये देखिए, स्कूल के नियम के अनुसार अगर कोई व्हाइट शलवार है तो कोई
नहीं
उसको उसमें मानना पड़ेगा।
व्हाइट शलवार पहनता है, कोई व्हाइट चूड़ीदार पहनता है, कोई व्हाइट पैंट पहनता है, कोई व्हाइट प्लाजो पहनता है।
आप इसको विवाद बना रही हैं, आप इसको धर्म पे तोड़ रही हैं, आइडेंटिटी बता रही हैं, आप अपनी स्कूल के अंदर आइडेंटिटी बता रही हैं।
अब आप बोलेंगे कि नहीं ये ना पहनो ये पहनो, रंग से है आपको वो रंग कर लीजिए आप।
स्कूल का नियम पार्लियामेंट में बन के नहीं आया है।
आदिल जी, जी
भैया स्कूल के नियम स्कूल के अपने बनते हैं, उसी ना तो ऐसे स्कूल में मत पढ़ाइए ना बच्चों को, पढ़ाना जरूरी है।
हाँ तो वो बदले जा सकते हैं। स्कूल में समाज पढ़ता है, समाज के लोग पढ़ते हैं।
अगर आपको आइडेंटिटी चाहिए तो अपने, अरे आपको आइडेंटिटी चाहिए
ठीक है, आप आप झगड़ा करने आई हैं तो बता दीजिए भाई।
आदिल जी जी अनीता जी, अनीता जी,
तो ऐसे स्कूलों में मत पढ़ाइए जहाँ यूनिफॉर्म हो, मत पढ़ाइए ऐसे स्कूल में यूनिफॉर्म हो तो।
हाँ ये ये अब आप इस पे आई हैं कि जहां पे आपकी आइडेंटिटी का मसला ना हो वहां आप ना पढ़ाइए, क्योंकि ये
हाँ
अरे आप ये बताइए,
आपकी पार्टी का पूरा एजेंडा ये है कि पूरी जो
ये आप नहीं नहीं ये आप कैसे तय कर सकती हैं जब वो बच्ची केपेबल है, जब बच्ची मेरिट लिस्ट में आई है, बच्ची अगर वो जिसमें भी आई है कंपटीशन दे के आई है, तो आप उससे कह देंगे कि आप उस कॉलेज में ना पढ़ो, आप यही है ये आप कर देंगे?
आप आ, आप ये जहाँ आइडेंटिटी का आइडेंटिटी आप बाहर स्कूल के अंदर करेंगे, स्कूल के अंदर हिजाब में चलेंगे? अरे तो आप हिजाब, अरे आप यूनिफॉर्म पहन के नहीं जाएंगे, आप यूनिफॉर्म पहन के नहीं जाएंगे,
असल मसला ये है, जिस मसले पे
आप ऐसे रोक सकते हैं?
आप यूनिफॉर्म नहीं पहनेंगे, आप अपनी मर्जी से करेंगे।
देखिए यही है आपका, पहले आप क्लास में रोक रही हैं, फिर
स्कूल में
बात है,
आप कॉलेज में रोकने लगेंगी, फिर आप उसको बाजार में रोकने लगेंगी, हर जगह
स्कूल के नियम नहीं मानेंगे? अरे स्कूल के नियम नहीं मानेंगे आप?
आदिल जी, मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि
आप रोक लगा देंगी।
कैसी आप हास्यास्पद बातें कर रहे हो, मुझे बहुत शर्म आ रही है,
अगर छोटे छोटे बच्चों को हिजाब और भगवा जैसा अगर ये भावना उनके मन में जाएगी तो क्या बचपन से उनके मन में धर्म धर्म को लेके
बहुत शर्म की बात है, बहुत शर्म की बात है,
बिल्कुल
बातें नहीं
बढ़ावा देने की बात
मैडम बिल्कुल
आएंगी?
है।
गलत है।
ये जो आदेश आया ही आया है इसलिए कि उनके मन में जाए,
आप गलत बढ़ावा दे रहे हैं बच्चों को, गलत।
अनीता जी,
ये आदेश आता नहीं तो वो बेचारे सौहार्दपूर्ण सब अपने
श्री राम
सीमा जी रुक जाइए।
फ्रेंड्स थे, सब आपस में लगती, ये आदेश आया उसने ही उनको भिन्न
सीमा जी,
है
कर दिया अभी तीनों को।
अरे यही ऐसे ही लोग हैं जो
आदमी के लिए होता है कि वो अपने घर
अनीता
गंदी
में जाए, नमाज
जी, सीमा जी, मैं आपको
राजनीति कर रहे हैं,
पढ़े या पूजा करे।
रोकना चाहूंगी।
ऐसे ही लोग हैं जो राजनीति को धर्म की राजनीति में तोड़ रहे हैं, हिंदू मुस्लिम के, ऐसे ही लोग हैं।
अनीता जी,
शर्म आनी चाहिए
अनीता जी,
देखिए मैं बार बार आप बोल रही हूँ, आप तुम पे मत आइए मुझे।
आपको, शर्म आनी चाहिए।
मैं आपको रोकना चाहूंगी।
हम्म
सीमा जी आपको भी रोकना चाहूंगी। आदिल जी आप बताइए, जिस तरह से कि छोटे छोटे बच्चों के बीच ये सब चीजें आएंगी तो उनके मन में क्या धर्म को लेके भावना नहीं आएगी कि
जी मैडम,
ये तो यही चाहते हैं, यही चाह रहे हैं, यही चाह रहे हैं कि आनी चाहिए, ये
दोनों अलग अलग हैं? क्यों बच्चों को स्कूल के अंदर इस
देखिए अब
चाह
चीज
आप हम तो रुक गए,
रहे हैं,
की छूट
वो के बोले
चाह रहे
लेनी चाहिए।
जा रही हैं।
हैं ये, यही तो चाहते हैं ये लोग,
तो कुछ पता नहीं है, ये आके बैठ गई है पैनल पैनल में।
अनीता जी, अनीता जी रुक जाइए, रुक जाइए, आपको मौका दिया जाएगा।
यही चाहते हैं ये लोग।
जी आदिल जी।
मैडम बात यह है कि मैं खुद कह रहा हूं कि देखिए, धर्म की एजुकेशन के लिए आपके पास मसलन मुसलमानों के पास मदरसा है या और इंस्टीट्यूट है उनके पास, इसी तरीके से जो अलग अलग जो धर्म है उनके पास वो है, लेकिन जो कॉमन है जहां पे जाके सब पढ़ रहे हैं, वहां पे हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई सब पढ़ रहे हैं, वहां धर्म की राजनीति नहीं होनी चाहिए।
जी जी बिल्कुल जी, वहां पे अगर हिजाब में जाती है तो कोई आपत्ति भी नहीं है। जी जी बिल्कुल
लेकिन आइडेंटिटी होती है भाई।
जी जी
आप जो भी स्कूल है, स्कूल का लॉ जो होता है, जो कानून उसका है, वो पार्लियामेंट नहीं बनाता है, वो भीमराव अंबेडकर जी ने नहीं बनाया है।
अरे स्कूल तो बनाता है।
अनीता जी रुक जाइए।
वो समाज में अलग अलग समाज, अलग अलग वर्ग के लोग वहां आते हैं, वो अपनी कोई डिमांड रख सकते हैं कि भाई हमारी हमारे लखनऊ में हुआ है कि वहां के ऊपर पहले इसका ये एक शॉर्ट होता था, तो वहां मुसलमानों ने ये मुतालबा रखा कि भाई हमारे यहाँ पे हमारी बच्चियां आती हैं तो आप ड्रेस मसलन थोड़ा शलवार रख दीजिए, कुछ रख दीजिए, वहां पे हुआ है, वहां हुआ है।
जी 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 जी
तो ये डिमांड अगर आप रख रहे हैं, आप अलग अलग वर्ग के लोग पढ़ रहे हैं वहां के ऊपर, तो ये है तिलक लगा के अगर कोई आ रहा है, कोई कलावा पहन के आ रहा है, कोई पगड़ी लगा के आ रहा है, तो आ, उसकी आइडेंटिटी है उस मजहब की।
जी
तो दाढ़ी है, दाढ़ी हिंदुइज्म में भी आइडेंटिटी की हैसियत रखती है, सिर्फ मुसलमानों में नहीं है।
जी जी तो आपको क्या लगता है, आपको क्या लगता है इस विवाद को खत्म करने के लिए क्या होना चाहिए?
तो कल ये कहेंगे कि दाढ़ी रख के स्कूल में ना आइए आप, यूनिवर्सिटी में दाढ़ी रख के ना आइए।
आदिल जी, आपको क्या लगता है इस विवाद को खत्म करने के लिए क्या होना चाहिए? क्या इसमें राजनीति सही है?
बेहतरीन इस विवाद को खत्म करने के लिए ना कोई धार्मिक संस्था आगे आए, ना कोई पॉलिटिकल आए, कोई भी है उसको स्कूल हल करे, उसको हमारा संविधान हल करे।
जी जी और जिस तरह से नारेबाजी हो रही है, जी धर्म से जुड़ी हुई नारेबाजी हो रही है, अब नीला गमछा डाले भी कुछ छात्र आ जा रहे हैं, समर्थन कर रहे हैं, जय भीम के नारे लगा रहे हैं, ये कितना सही है?
स्कूल जो है वो उन समाज के लोगों से बात करे, बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल गलत है। कोई भी धार्मिक नारा यूनिवर्सिटी के कैंपस में, हम कह रहे हैं कि जो है अगर उससे कोई भी वो हो रहा है वो सही नहीं है, लेकिन स्कूल का जो वहां का जो अमला है, जो उसकी इंतजामिया है, जो उसके लोग हैं, या जो वहां की सिस्टम है वहां का, वो लोग बैठ के सब बात करें, उसका जो वहां पे जो एक रास्ता निकल सकता है वो रास्ता निकालें ना।
जी
वहां पे अल्लाह अकबर का नारा लगाया जाए, ना जय श्री राम का लगाया जाए, उस मसले को हल किया जाए।
जी
उसको ना वो ना मसला डिबेट का है, ना टीवी चैनल का है, ना अखबार का है।
और अगर किसी स्कूल में कुछ नियम कायदे कानून बनाए गए हैं कि स्कूल के परिसर के बाहर आप कुछ भी पहन कर आइए और जो क्लास अटेंड करेंगे वो आपको यूनिफॉर्म में ही करनी है, तो तब क्या करेंगे, तब क्या फैसला निकलना चाहिए? क्योंकि हर स्कूल के अलग अलग नियम कानून, अलग अलग ड्रेस होती है।
मैडम मैं यही तो कह रहा हूं कि उस समाज के लोग, उस समाज के लोग स्कूल के जो इंतजामिया है उसके साथ
जी
देखिए वो स्कूल सरकारी स्कूल है, कोई प्राइवेट स्कूल नहीं है।
जी
हाँ
और प्राइवेट स्कूल पे भी सरकार, वो सरकार का वो होता है, तो आदेश अगर सरकारी स्कूल में आया है तो वो सरकार का आदेश है।
बिल्कुल।
तो ये आप मानिए कि सरकार क्या चाहती है। हाँ, कोई स्कूल को आप ऊपर मत छोड़िए, वो सरकारी स्कूल था जिसमें ये आदेश आया और ये सरकार ने पारित किया है, तो सरकार का जो आदेश है उसको आप समझिए।
जी अभी कुछ समय पहले, जी सीमा जी, अभी कुछ समय पहले ऐसी भी बातें आ रही थी कि रोक लगाया जाएगा नकाब और हिजाब इन सब चीजों को लेके, तो इसको किस तरह से देखते हैं?
समझ
जो रोक लगाने की बात आई थी।
बहुत ही बहुत ही गलत और बहुत ही वाहियात ये आदेश अगर है, और बहुत ही गलत बात भी है कि आप किसी की भी प्रैक्टिस को, किसी के अधिकार को आप छीन रही हैं, तो आप किसी भी चीज को प्रतिबंधित कर भी सकती हैं, प्रतिबंधित करना भी गलत है और किसी चीज को हमेशा कंपलसरी करना भी गलत है।
जी जी जी
ये इसलिए क्या कहते हैं, ये जो कभी किसी रोक नहीं लगाना चाहिए, उस महिला का अधिकार है, वो चाहे बुर्के में आए, चाहे हिजाब में आए, चाहे इसी किसी तरह का, मैं हिंदू परिवार में भी बोलती हूँ, अगर हिंदू महिलाएं हैं तो आपको
अनीता जी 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 बिल्कुल
कैसे
रोक नहीं लगाना चाहिए, वो उसका अधिकार है कि वो साड़ी पहन रही है, सूट पहन रही है, चूड़ी पहन रही है, नहीं पहन रही है, सिंदूर
जी अनी जी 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 सीमा जी बिल्कुल
मैं आप
लगा रही है, बिंदी लगा रही है, उसका अधिकार है।
जी अनीता जी अनीता जी जिस तरह से अब ये कानून लाने की बात कही जा रही थी, जी जी सीमा जी सीमा जी मैं आपको रोकना चाहूंगी।
वो आप उसको कैसे वो ले, लेती है वो उसके ऊपर छोड़िए। आप कैसे इतने बड़े ठेकेदार बन जाते हैं, सरकार लड़कियों की, महिलाओं की ऐसी ठेकेदार बन जाती है जब इलेक्शन आते हैं, उनके सारे मुद्दे और मुद्दे तो उनको नहीं रहते हैं कि उनके रोजगार मिल रहे हैं नहीं मिल रहे हैं, बच्चों को शिक्षा मिल रही है नहीं मिल रही है, बच्चियां कहाँ जा
जी सीमा जी
शिक्षा भी मिल रही है, रोजगार भी मिल रहा है, स्वास्थ्य पे भी ध्यान दिया जा रहा है, आवास भी दिए जा रहे हैं, शौचालय भी दिए जा रहे हैं, सौभाग्य भी दिए, उज्ज्वला भी दी जा रही है, सबका साथ सबका विकास की बात की जा रही है और ये सब जान रहे हैं।
रही हैं, ये तो नहीं होता है। सबसे बड़ी ठेकेदार वो इसी बात की बन जाती है। हाँ, आप लोग सारी महिलाओं की, सारी लड़कियों की ठेकेदारी आप लोगों ने इलेक्शन में ले रखी होती है, जब इलेक्शन आते हैं तभी आप लोग ये काम करते हो।
लेकिन आप ये भड़काऊ जो कर रही है ना, बहुत गलत कर
हाँ
जी
रही है। आप धर्म की राजनीति को बढ़ावा देने वाली बातें कर रही हैं।
जी अनीता जी, जिस तरह से ये बात उठी थी, जी सीमा जी मैं आपको रोकना चाहूंगी, मैं फाइनल कमेंट चाहती हूँ अनीता जी से।
नहीं नहीं, आप तो बहुत अच्छा कर रही है ना। हम्म,
अनीता जी, जिस तरह से बात कही जा रही थी कि जो हिजाब है और इस सब पे रोक लगाने वाली बात, तो क्या इसमें कानूनी रूप से रोक लगाने की बात कही जा रही थी या फिर ये कहा जा रहा था कि जो जबरदस्ती जहाँ पे लोग पहन पहनावा होता है उसको लेकर?
देखिए, सबसे बड़ी बात है, कोई किसी के साथ जबरदस्ती नहीं होनी चाहिए, किसी के साथ
जबरदस्ती कौन सा पहनावा होता है?
बिल्कुल
जबरदस्ती नहीं होनी चाहिए। अगर आपकी इच्छा है तो पहनिए, लेकिन एक स्कूल का जो एक यूनिफॉर्म है, जो उसका कोड है, उस यूनिफॉर्म को जरूर
जी
प्लीज
ध्यान रखना चाहिए। आप स्कूल आती है, आप पहन के आइए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन क्लास के अंदर आते ही जैसे पहले होता था, अपना हिजाब उतार के रख देती थी बैग में, उसके बाद जाते हुए फिर पहन लेती थी, क्योंकि स्कूल में यूनिफॉर्म।
जी
अब इन्होंने जो कहा कि सरदार अपनी पगड़ी पहनते हैं, सरदार नीली पीली पगड़ी पहन के नहीं आते।
देखिए, ये देखिए कहाँ पे,
जो यूनिफॉर्म होती है उस यूनिफॉर्म के अनुसार पगड़ी, वो बाल खुले छोड़ के नहीं आ सकते, चोटियां बना के
जी बिल्कुल
अजीब तरह की बात कर रही है,
नहीं आ सकते।
जी
आप उसको
पता ही
पता नहीं कहाँ
उसके साथ मिलाना
क्या कह रही है।
है
सरासर गलत है।
बिल्कुल बिल्कुल अनीता जी
पेज, पता नहीं कहाँ से।
इस चीज को समझना चाहिए, हास्यास्पद
जी
एक बात आपको ये नहीं समझ में आ रहा है कि कौन सा एग्जाम्पल कब लिया गया है, कौन सा एग्जाम्पल कब लिया गया है।
बातें नहीं करनी चाहिए, सोच समझ के बात करनी चाहिए। नहीं, इस तरह
आप एक बात को
जी
हास्यास्पद बातें नहीं करनी चाहिए, सोच समझ के बातें करनी चाहिए।
पकड़ के बैठ जा रही हैं,
इस तरह मत बोलिए जिस तरह आप बोल रहे हैं, आपको समझना चाहिए इस बात को।
आपको ये नहीं समझ में आ रहा है कि कौन सा एग्जाम्पल कब लिया गया है।
आप कम से कम ये, आप ऐसी बातें ना करिए, धर्म को भड़काने वाली, जात पात को भड़काने वाली ये बातें मत
ये भैया देखिए, मेरे पास ना इतना वो है कि मैं झगड़ा कर सकती हूँ, आप जो कोऑर्डिनेटर बैठी हैं वो बता दें
जी बिल्कुल
करिए आप।
ना, मेरे पास इतना टाइम है,
पूरा मैडम
जी
प्लीज मैं कॉलेज में हूँ।
जात पात में जात पात का पूरा सिस्टम मौजूद है इंडिया में।
सीमा जी, मैं फाइनल कमेंट आपसे चाहूंगी कि जो ये विवाद चल रहा है इस पे आप क्या कहना चाहेंगी, किस तरह से थमे?
ये विवाद बिल्कुल गलत चल रहा है, मैं बार बार बोल रही हूँ, ये लड़कियों का हक है, लड़कियों का अधिकार है, लड़कियों को तय करने दीजिए कि वो
लेकिन हक है, लेकिन
जी अनीता
हिजाब
क्लास के अंदर नहीं है,
जी
पहनेंगी कि नहीं पहनेंगी।
यूनिफॉर्म के साथ नहीं है तो
कॉलेज में
अनीता जी
बोलिए।
यूनिफॉर्म समानता, आर्थिक समानता के लिए है, उनकी कल्चरल, उनकी एसोसिएशन।
समानता का अधिकार सबको है, लेकिन आप कानून अनुशासन तोड़ने का हक नहीं है किसी को,
ये बात नहीं है। और अगर वो यूनिफॉर्म के तहत
जी
समानता का अधिकार है,
भी अगर हिजाब पहनना चाहती हैं तो
अनीता जी,
अनुशासन तोड़ने का
ठीक है,
अनीता जी
अधिकार नहीं है।
और यूनिफॉर्म के नाम पे आप हिजाब को नहीं प्रतिबंधित कर सकते हैं कि हिजाब पहन के ना आए, ये उनका हक है।
समानता का अधिकार है, अनुशासन तोड़ने का अधिकार नहीं होना चाहिए।
जी जी
हाँ,
समानता का अधिकार है, अनुशासन तोड़ने का अधिकार नहीं होना चाहिए किसी
समानता का
आदिल जी
को भी।
अधिकार आर्थिक तौर पे समानता के लिए
जी जी सीमा जी,
किसी को
यूनिफॉर्म रखा जाता है।
अनीता जी, मैं आप दोनों को रोकना चाहूंगी, हमारे पास समय की कमी है।
भी स्कूल के अनुशासन तोड़ने का अधिकार नहीं है, वो कोई भी हो, वो कोई भी धर्म का हो, कोई भी जाति का हो, कोई भी संप्रदाय का हो, आप अनुशासन नहीं तोड़ सकते।
जी आदिल जी, मैं आपसे फाइनल कमेंट चाहूंगी, जिस तरह से ये विवाद चल रहा है इसको खत्म करने के लिए क्या कुछ कदम उठाने चाहिए, और जिस तरह से आपने अपनी बात रखी है कि जिसको पहनना चाहिए, जिसको पहनने का मन है वो पहने हिजाब और बुर्का, और जो नहीं पहनना चाहता है स्कूल यूनिफॉर्म में रहना चाहता है, मैं इसका समर्थन करती हूँ, लेकिन इस विवाद को खत्म करने के लिए क्या कदम उठाना चाहिए?
मैडम ये विवाद दो सेकंड में खत्म हो जाए अगर सरकार खत्म करना चाहे, अगर वहां का प्रशासन खत्म करना
जी
सरकार ने तो शुरू ही नहीं किया, शुरू तो आप ही लोग कर रहे हो।
चाहे दो मिनट में खत्म हो जाएगा। लेकिन कल अगर कोई स्कूल ये कह दे कि आप मुसलमान यहाँ पे या मसलन कोई भी जो दाढ़ी रखना चाहता है, चाहे वो किसी भी वर्ग का है, दाढ़ी आजकल फैशन में भी रखी जा रही है और एक धर्म के तहत भी रखी जा रही है, कल कहेंगे दाढ़ी में ना आइए आप, तो आप ये आइडेंटिटी पे हमला करना होता है।
जी जी जी
आप
अरे आप दाढ़ी और यूनिफॉर्म को एक में क्यों ला रहे हैं, कैसी बातें कर रहे हैं?
अनीता जी, अनीता जी, कहीं ना कहीं आपकी सरकार फेल साबित हो रही है इस, इस मामले को सुलझाने में।
जाना चाहता है अपनी आइडेंटिटी के साथ, तो आप क्यों उसको करना चाहते हैं?
देखिए ये ये मामला अब कोर्ट में गया है, कोर्ट वाला सुलझेगा।
आप कैसे रोक हो? आप सरकार नमस्कार को वहां पे जाके कहती है कि आप ये कर लीजिए, लेकिन आप उसके लिए राजी नहीं कि हिजाब पहन के आए।
जब कोर्ट के पास चीज पहुंच जाती है तो उसमें सरकार ना हस्तक्षेप करती है, स्कूल जाने और कोर्ट जाने।
तो जब आप अपने धर्म की जो चीजें हैं उनको थोप सकती हैं, आप हिजाब को भी बर्दाश्त करिए।
ये स्कूल का मामला है, कॉलेज का मामला है, कोर्ट का मामला है। कोर्ट तय करेगी कि क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए।
जी बिल्कुल,
हाँ तो ठीक है, कोर्ट का तय करेगी तो आप
संविधान से ऊपर कुछ नहीं है,
जी
कैसे तय
संविधान से
बिल्कुल, अब कोर्ट
कर दे रही हैं?
ऊपर कुछ नहीं है।
अरे संविधान
ये तय करेगा
नंबर एक
को आप
कि अब इस मामले में
संविधान है,
मानते कहाँ हैं?
आगे क्या होना है।
संविधान के अंदर हम सब आते हैं,
संविधान को कहाँ मानती है सत्ता
बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ तीनों
हम सबको
पार्टी?
मेहमानों का जुड़ने
कानून मानने का मानना
संविधान को पहले मान तो ले।
का, हमारे साथ चर्चा करने का।
चाहिए।
अगर संविधान पे अमल होने लगे तो सारा मसला ही खत्म हो जाए।
इसमें हमारे साथ बी जे पी से अनीता अग्रवाल जी, सीमा राणा जी सोशल एक्टिविस्ट और आदिल जी हमारे साथ मुस्लिम स्कॉलर जुड़े थे।
संविधान तो मानते कहाँ?
तीनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। तो आखिर में कोर्ट फैसला करेगा कि इसमें क्या कुछ बदलाव होने चाहिए, क्या स्कूल का नियम कानून चलेगा या फिर इसमें कोई नया कानून बनना चाहिए। लेकिन ये एक अहम मुद्दा है क्योंकि धर्म से जुड़ा हुआ है और जहां धर्म की बात आती है तो वहां ये सोचना काफी अहम हो जाता है कि बात क्या होनी चाहिए, किसके पक्ष में होनी चाहिए, क्योंकि धर्म और आस्था सभी के लिए महत्वपूर्ण है और इस पे विवाद बिल्कुल नहीं होना चाहिए। फिलहाल इस चर्चा में इतना ही, आप देखते रहिए prime tv.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime tv, सच साहस सरोकार।